किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम मिर्च के वायरस के बारे में बात करेंगे। मिर्च में वायरस को मरोड़िया रोग, पत्तों को मोड़ने वाली बीमारी और मिर्च का माथा बंधने के नाम से भी जाना जाता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मिर्च में इस बीमारी का क्या इलाज है, इसको 100% कंट्रोल कैसे करें। इस वीडियो में मैं आपको मेरा प्रैक्टिकल अनुभव शेयर करूंगा, क्योंकि आपको वीडियो में जो मिर्च के पौधे दिखाई दे रहे हैं वह 20 अगस्त के हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी मिर्च में किस प्रकार से वायरस का अटैक हो चुका था और आपको अब जो मिर्च के पौधे दिखाई दे रहे हैं वह हैं 7 सितंबर के, मतलब कि 18 दिन बाद के। आप अब देख सकते हैं कि हमारी मिर्च की फसल कितनी अच्छी है। अब इसमें फ्लावरिंग भी हो रही है और मिर्च भी लग रही हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन 18 दिनों में मैंने मिर्च में क्या-क्या काम किया जिससे मिर्च में वायरस खत्म होकर अच्छी तरीके से फल फूल आ गए। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आए घंटी के निशान का ज़रूर ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि हमने मिर्च में वायरस को कैसे दूर किया। तो हमारे मिर्च में 2-3% पौधों में वायरस का बहुत खतरनाक अटैक हो गया था। तो हमने क्या किया कि जो 2-3% पौधे पूरी तरीके से ख़राब हो गए थे उन पौधों को सबसे पहले उखाड़ कर खेत से बाहर दूर फेंक दिया। आपको भी पहला काम तो यही करना है कि जिन पौधों पर वायरस का हद से ज़्यादा अटैक हो गया है उन पौधों को उखाड़ कर खेत से बाहर फेंक देना है। उसके बाद यह देखना है कि पत्ते किस प्रकार से मुड़ रहे हैं। अगर पत्ते ऊपर की तरफ मुड़ रहे हैं तो मिर्च में थ्रिप्स का अटैक होता है और अगर पत्ते नीचे की तरफ मुड़ रहे हैं तो माइट्स का अटैक होता है। तो हमारी मिर्च के पत्ते ऊपर की तरफ मुड़ रहे थे और पत्तों के नीचे मैंने ध्यान से देखा तो छोटे-छोटे थ्रिप्स लग रहे थे। तो हमने 20 अगस्त को एक स्प्रे किया। स्प्रे में हमने प्रयोग किया डाईफेंथ्यूरोन 50% डब्ल्यू पी टेक्निकल, मतलब सिजेंटा पेगासस का। हमने एक टंकी में 25 ग्राम पेगासस का प्रयोग किया, जिससे मिर्च में लग रहे सभी प्रकार के थ्रिप्स खत्म हो गए। इसके अलावा मुझे पत्तों पर फंगस का अटैक भी दिखाई दिया, तो मैंने 2 दिन बाद मतलब 22 अगस्त को यूपीएल साफ और एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे किया। मैंने एक टंकी में 25 ग्राम यूपीएल साफ और 80 ग्राम एनपीके उन्नीस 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 डाला। फिर उसके 2 दिन बाद मिर्च में मुझे सुधार दिखाई देने लगा। अब आपको जो वीडियो में दिखाई दे रहा है वह है छः दिन बाद की मिर्ची, मतलब 26 अगस्त की। अब आप देख सकते हैं कि अब मिर्च में कितना अच्छा फूटा हो रहा है और मिर्च में नई नई शाखाएँ निकल रही हैं। और उसके नौ दिन बाद मतलब 29 अगस्त को मिर्च में कुछ पौधों में कहीं कहीं पर फूल निकलने लगे। तो मैंने फूलों को बढ़ाने के लिए उसमें उस समय पर एन पी के उन्नीस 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 का स्प्रे कर दिया। इस बार मैंने एन पी के उन्नीस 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 की मात्रा पंद्रह लीटर पानी में पचास ग्राम रखी। और उसके तेरह दिन बाद मतलब दो सितंबर को मुझे मिर्च में कुछ पौधों पर थ्रिप्स का अटैक देखने को मिला। तो मैंने फिर से डाइफेंथ्यूरॉन का स्प्रे कर दिया, जिससे थ्रिप्स खत्म हो गए। उसके बाद आपको जो वीडियो में मिर्च के पौधे दिखाई दे रहे हैं, ये 18 दिन बाद के मतलब 7 सितंबर के पौधे हैं। अब आप देख सकते हैं कि मिर्च में कितना अच्छा फुटाव है, कितनी अच्छे तरीके से फल फूल निकल रहे हैं और छोटी-छोटी मिर्ची भी लग रही हैं। किसान भाइयों, अब पूरी बात बताऊं तो मैंने मिर्च में वायरस को दूर करने के लिए 18 दिन में दो बार डाइफेंथ्यूरॉन कीटनाशक का, दो बार एन पी के उन्नीस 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 का और एक बार यूपीएल साफ का स्प्रे किया और अब आप रिजल्ट वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। तो किसान भाइयों, अगर आपके मिर्च में वायरस का अटैक हो जाता है तो आप पहले पौधे की पूरी तरीके से जांच पड़ताल करें, फिर उसका उपचार करें। अगर आपके मिर्च में पत्ते नीचे की तरफ मुड़ते हैं तो फिर आप कीटनाशक की जगह मकड़ी नाशक का प्रयोग करें। मकड़ी नाशक के रूप में आप धानुका की ओमाइट मकड़ी नाशक का प्रयोग तीस एम एल प्रति पंद्रह लीटर पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यह रहा मेरा अनुभव। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपकी मिर्च में वायरस आ जाता है तो आप उसका किस प्रकार से उपचार करते हैं, ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।